Welcome to new episode of Singh auto zone. दोस्तों, कमेंट में काफ़ी पूछा जा रहा है कि सर जो इलेक्ट्रिक कार की sale figures है उसके बारे में कोई डाटा अगर है तो शेयर कीजिए। तो बिल्कुल दोस्तों, नया डाटा निकल कर आया है भारत में जो इलेक्ट्रिक कार सेल है लास्ट मंथ की, यानी कि April month की, April 2021। अभी जो मेन इलेक्ट्रिक कार्स भारत में अवेलेबल है उसमें है टाटा नेक्सन इलेक्ट्रिक एसयूवी और टाटा की ही टिगोर, उसके बाद एमजी मोटर्स की जेड एस ईवी और Hyundai Kona, और साथ में Mercedes E Q C electric SUV available है, बट उसको हम काउंट नहीं करेंगे, वो सुपर लग्जरी में आ जाती है, एक करोड़ के आसपास जिसका प्राइस है। मेन ये चार इलेक्ट्रिक कार्स अवेलेबल हैं। अगर हम नेक्सन की बात करें तो कोई कंपटीशन नेक्सन को <laughs> अभी मार्केट में नहीं है टिल डेट, लेकिन जेड एस और कोना का पूरी बराबर की टक्कर चल रही है। अब बात करते हैं लास्ट मंथ कितने यूनिट सेल हुए हैं। नेक्सन इलेक्ट्रिक एसयूवी के 525, 525 यूनिट्स सेल हुए हैं April month में। वहीं टिगोर के ही सिर्फ 56, छप्पन यूनिट सेल हो पाए हैं। एमजी मोटर्स की जेड एस इलेक्ट्रिक एसयूवी उसके 156, एक सौ छप्पन यूनिट सेल हुए हैं और कोना के सिर्फ 12 यानी कि 12 यूनिट ही सेल हो पाए हैं। कोना का शुरू से ही सेल फिगर काफी डाउन रहा है और हम देख रहे हैं यहाँ पर clean, clean, clear winner Tata Nexon electric SUV निकल कर आई है। अगर हम तीनों को भी काउंट करें, टिगोर, एमजी, कोना, तीनों के टोटल भी कंबाइन करें, तब भी नेक्सन की सेल काफी ज्यादा है। तो हम कह सकते हैं कि इस टाइम तकरीबन 60 to 65% market share electric vehicles, electric car की हम बात करें तो यहाँ पर टाटा की नेक्सन इलेक्ट्रिक एसयूवी के पास है। और एक और डाटा यहाँ निकला है एस एम ई वी यानी कि society of manufacturers of electric vehicle. उनके अनुसार जो इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर्स है यानी कि इलेक्ट्रिक कार की सेल है, उसकी ग्रोथ है वो तकरीबन 52% है ईयर ऑन ईयर, साल दर साल। लास्ट ईयर यानी कि 2020 में जहां टोटल चार हजार पांच सौ अट्ठासी, four thousand five hundred eighty eight electric four wheeler यानी कि इलेक्ट्रिक कार सेल हुई थी, और इस पैंतालीस सौ अट्ठासी में से ज्यादातर यानी कि अठतीस सौ पांच, thirty eight hundred five units Nexon के थे। और अब लास्ट में बात कर लेते हैं क्या रीजन है कि नेक्सन की सेल हमेशा सबसे ज्यादा रही है, 60 टू 60% फाइव जो मार्केट शेयर है वो नेक्सन के पास क्यों है। उसके पीछे कई फैक्टर आ जाते हैं, जिसमें सबसे बड़ा फैक्टर है प्राइस। इन सभी में सबसे अफोर्डेबल इसको कह सकते हैं। बेशक टिगोर अफोर्डेबल है, लेकिन टिगोर, अ, लुक वाइज या फीचर वाइज या रेंज वाइज इतनी अट्रैक्टिव नहीं है जितनी नेक्सन है। बेशक नेक्सन टिगोर से तकरीबन 4 लाख महंगी है, बट स्टिल सबसे ज़्यादा इसको पसंद किया जा रहा है। काफ़ी लंबी लिस्ट है, 35 कनेक्टेड फीचर्स हैं नेक्सन में और लग्जरी सेगमेंट में ये आ जाती है। मुझे खुद पर्सनली नेक्सन इलेक्ट्रिक एसयूवी बहुत बहुत पसंद है। अ, मैं, अ, कोशिश करूंगा अगर मेरे बजट में हो तो बेशक जो नेक्स्ट अगर इलेक्ट्रिक कार मैं प्लान कर रहा हूँ जो भी लूँगा वो हो सकता है कि वो नेक्सन ही हो।
इसके अलावा टाटा इसी साल तकरीबन दिवाली के आसपास अल्ट्रोज का इलेक्ट्रिक वर्जन को भी लॉन्च कर देगा और उम्मीद है कि अगले साल जो एच बी एक्स है इनकी कॉम्पैक्ट एस उसका इलेक्ट्रिक वर्जन भी लॉन्च होगा। वो थोड़ी स्मॉल कार रहेगी, लेकिन उसका जो बजट है, रेंज है, साढ़े आठ से लेकर दस लाख के बीच में रह सकती है, जबकि अल्ट्रोज का प्राइस एक लाख से, माफ़ कीजिए, ग्यारह लाख से लेकर चौदह लाख के बीच रह सकता है। तो एक बार फिर से टाटा मोटर्स को थम्स अप और कांग्रेट्स के उनकी इलेक्ट्रिक कार्स बनाई गई। इलेक्ट्रिक कार्स सबसे ज़्यादा पसंद की जा रही है भारत में। तो ये था आज का अपडेट। आपके क्या विचार है कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।